वहीं वार्ड नंबर 11 के आजाद उम्मीदवार कमलेश परमार के द्वारा वार्ड में डोर टू डोर प्रचार किया जा रहा है। कमलेश परमार ने कहा कि लोगों को पूरा सहयोग मिल रहा है और वार्ड में लोग अब नए चेहरे को पार्षद के तौर पर देखना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि वार्ड की समस्याओं को निपटाने के लिए हर वक्त लोगों के साथ खड़ा रहूँगा। उन्होंने कहा कि पूर्व पार्षदों ने वार्ड के कामों को लेकर दिलचस्पी नहीं दिखाई है, जिसके कारण ही अब वार्ड के बाशिंदे बदलाव चाह रहे हैं।
नाम कमलेश परमार और मेरा चुनाव चिन्ह है कुर्सी और मैं वार्ड नंबर 11 से प्रत्याशी हूँ। लोगों का उत्सव की तरह माहौल है यहाँ पर। जहाँ भी मैं जाता हूँ तो उस उत्सव की तरह माहौल है। हर एक जो मतदाता है वो बहुत इज्जत दे रहा है, मान सम्मान कर रहा है और हर एक जगह जो है वो अपने मतदान के लिए दस तारीख के इंतजार में उतावले खड़े हैं सब लोग। लोगों की यहाँ तो हथली से इस तरफ को आओ तो यहाँ पर कोई भी मूलभूत सुविधा नहीं है। हथली से इस तरफ को ये एक ग्रामीण क्षेत्र समझा जाता है, बाढ़ का तो सिर्फ दर्जा दे दिया गया है और आज तक ये उसी में अंकित रहा है। बाकी यहाँ पर ना सीवरेज की व्यवस्था है, ना कहीं रेन शेल्टर है, ना कहीं शौचालय की व्यवस्था है। बाकी हमारे पास ये साथ में पॉलिटेक्निकल है, इसमें इतनी ज़्यादा भूमि खाली पड़ी हुई है कि जिसमें हम मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बना के पॉलिटेक्निकल भी चलता रहेगा। बच्चों की संख्या बहुत कम हो गई है तो इसको इंजीनियर कॉलेज बनाने का हम प्रयास करेंगे। बाकी यहाँ पर हर एक आदमी की आर्थिकी सुदृढ़ होगी, किराए वाले को किराए वाला मिलेगा, अनाज वाले को राशन वाले को राशन वाला मिलेगा, चाय वाले को चाय वाला मिलेगा। बाकी जितने हमारे बच्चे हैं जिनको दूर दूर बहुत दूर दूर के क्षेत्रों में शिक्षा ग्रहण करने करना जाता है, जब पड़ता है, जैसे इंजीनियर के लिए कांगड़ा में जाना पड़ता है या सुंदरनगर में जाना पड़ता है, तो एनआईटी में तो सब बच्चों की सिलेक्शन हो नहीं सकती है, उसमें तो गिने चुने बच्चे जाते हैं। तो बाकी जो हमारे गांव इस एरिए के लोग हैं उनके बच्चों को बहुत दूर दूर तक शिक्षा ग्रहण करने जाना पड़ता है, तो उनका भी पैसा बचेगा, उससे भी यहाँ पर हमारे जो लोग हैं खुशहाल होंगे। जी, अगर मैं पार्षद बनता हूँ तो मेरा डे वन से ही ये मिशन होगा। जो जो मैंने अपनी अपील में बातें लिखी हैं वो मैं सब कुछ करूंगा। मैंने उसमें ये भी लिखा है कि मुझे जो भी मानदेय मिलेगा वो मैं गरीब पर, परिवारों से शुरू करूंगा और उसमें जो छोटे छोटे गरीब परिवार हैं जिनके बच्चे जो हैं वो उनको पढ़ने लिखने के लिए सहायता मिलेगी, कोई मरीज है उसको उसके इलाज के लिए वो मैं पैसा डोनेट करूंगा, या कोई भी हमारे जो अपंग लोग हैं, विधवा हैं, उन सब लोगों के उत्थान के लिए मेरा ये सारा पैसा जाएगा। इसके अलावा भी मैं अपनी जो पॉकेट है उससे भी मैं लोगों की पूरी सेवा करूंगा। बाकी यहाँ पर जहाँ भी कहीं छोटी छोटी कॉलोनियाँ हैं, वहाँ पर टाइलें लगनी है, स्ट्रीट लाइट लगनी है। इसके अलावा जैसे शिव मंदिर है, शिव मंदिर से एसडी पब्लिक स्कूल तक अगर आप जाएं तो आपको घुटनों तक जो है वो कीचड़ में गुजरना पड़ रहा है। तो उन सब का मैं पूरी तरीके से व्यवस्थित ढंग से एक मतलब पूरे वार्ड नंबर 11 में एक जैसा रोजगार कराऊंगा।